अपने किचन में चल रहे हैं दही वाला कढ़ी बनाने के लिए। जैसे देखते हैं होटल में कढ़ी बिकता है दही वाला, सभी लोग को दही वाला कढ़ी के नाम सुन के मुँह में पानी भर जाता है। अब बहुत काफ़ी टेस्टी मात्र दो चीज़ से हम बनाएँगे। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चावल के साथ में कढ़ी हमको बहुत काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पे देखिए चावल के साथ में हमने कढ़ी को निकाल ले रहे हैं।
तो दोस्तों जैसे देख रहे हैं कि बाद में बोलना पड़ा है, नमस्कार दोस्तों, संध्या के किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पे जैसे देख रहे हैं बगल में गाना चल रहा है, तो हम बोले थे जो भी बोले थे इसमें फिर से बोलना पड़ गया है। तो लाइक और सब्सक्राइब कर रहे हैं करना मत भूलिएगा आप लोग। जो लोग हमारे चैनल पर नए हो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे चल रहे हैं देखिए फिर दोबारा बोलना पड़ गया है क्योंकि बगल में गाना चल रहा था। तो बेसन ले लिए हैं, यहाँ पे मिर्ची है, अदरक है, धनिया पत्ती, लहसुन की कलियाँ, यहाँ पे देख रहे हैं लाल मिर्चा, और उसके बाद देख रहे हैं मेथी लिए हैं आधे चम्मच। अब सभी चीज़ को एक साइड कर लेंगे। और उसके बाद जैसे देख रहे हैं यहाँ पे दही लिए हैं। तो दही जैसे देखते हैं ठंडी के मौसम में मीठी रहता है, खट्टा उतना नहीं होता है, तो थोड़ी सा एक खट्टा दही हम लिए हैं यहाँ पर। तो दही की कढ़ी बहुत लोग का कमेंट आता है कि दही की कढ़ी हमारा फट जाता है जब भी हम बनाते हैं। तो चलिए आप लोग को बताते हैं कैसे बनाएंगे तो आपको लोग का कढ़ी नहीं फटेगा। तो आपको यहाँ पे जला लिए हैं, बेसन को सबसे पहले हम ले ले रहे हैं। तो थोड़ी बेसन बचा दी है पकौड़े के लिए, बेसन हमने ले लिए हैं। अब इसको बाद देखिए बेसन में क्या क्या डालेंगे आप लोग को दिखा दे रहे हैं। जैसे देखते हैं बाद में बोलना पड़ता है तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है कि क्या हम बोले हैं समझ में नहीं आता है। और उसके बाद देखिए इसमें डालेंगे हींग। हींग तो पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है, तो कोई भी चीज़ बनाना चाहिए तो हींग ज़रूर डालना चाहिए। अब हम बोल रहे हैं कोई भी चीज़ डालना चाहिए, बनाना चाहिए तो हींग डालना चाहिए, तो आप मीठे वाली चीज़ में मत हींग डाल दीजिएगा। अब यहाँ पे डाल रहे हैं, देख रहे हैं मिर्ची हरी और अदरक। इससे जो पकौड़े हमारा बहुत काफ़ी चटपटे बनता है। अब जीरा को हाथ से मसल के इसमें डाल देंगे। अब इसके बाद डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार से नमक डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दही। दही से पकौड़े जो हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बनता है, नरम। तो यहाँ पे मीठी दही था तो दो करछुल हमने डाल दिए इसमें। अब दही को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद से अब यहाँ पे लेंगे पानी। पानी को थोड़ी थोड़ी करके इसमें हम डालेंगे। तो फुलौड़ी जैसे इसको हम लोग को गांव में बोला जाता है, आप लोग इसको पकौड़े बोलते हैं। तो इसका एकदम बिल्कुल पतला भी नहीं रहना चाहिए। इसको जितने हाथ से हम फेंटेंगे उतनी अच्छा से हमारा पकौड़े फूल के ऊपर आ जाता है, नरम बनता है। तो बेसन जैसे देख रहे हैं आप लोग को बोल रहे हैं कि अच्छा बेसन नहीं था, उतना पैकेट वाला बेसन जो रहता है वो अच्छा रहता है, उसमें मिलावटी नहीं रहता है कोई भी।
तो यहाँ पे जैसे देखते हैं, बेसन आप छुट्टा लेंगे तो उसमें चावल के आटे भी सब डाल देते हैं, पिसाते हैं जब तो चावल भी डाल के पिसा लेते हैं लोग। और घर का बेसन जो रहता है बहुत बढ़िया रहता है। तो आप लोग पहले बेसन को पानी में डाल के देखिए, पहले ऊपर आ रहा है कि नहीं पहले आप लोग का। बेसन जब अच्छे से फिटा जाता है तो ऊपर आ जाता है। बेसन का वही पहचान होता है कि पानी हम ले लेंगे पहले कटोरे में, चाहे जग हो चाहे लोटे हो, उसमें थोड़ी सा बेसन डाल देंगे तो बेसन जो हमारा फिटा जाता है तो ऊपर आ जाता है तुरंत। और यहाँ पे देखिए हम फुलौड़ी को इसी तरह से चारों तरफ़ करिए में डाल दे रहे हैं। थोड़ी सा दूध डालेंगे जैसे कि ऊपर आ जाता है फूल के। ये बेसन देख रहे हैं उतना अच्छा नहीं है, चावल के आटा भी मिक्स इसमें है। ये जैसे देख रहे हैं करिए में चिपक जा रहा है बार बार। तो जो भी गलती हो जाता है उसको हम बता देते हैं आप लोग से। अब यहाँ पे देखिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, समझ मुझे कुछ कुछ नहीं आ रहा है और दोबारा बोलना पड़ गया है। तो यही बोल रहे हैं कि चावल के आटा इसमें मिक्स था तो अच्छा नहीं बन रहा है। तो पानी में देखिए आप लोग को हम बता रहे हैं, डाल के आप लोग देखिएगा अच्छे से फिटा जाता है तो। ऊपर देखिए नीचे बैठ गया है ये बिल्कुल। अब इसको हम निकाल लेंगे, अच्छे से पक चुका है पकौड़े हमारा। तो यही हम बोल रहे हैं कि पानी में डालिएगा तुरंत ऊपर आ जाएगा। तो सारे पकौड़े को इसी तरह से निकाल ले रहे हैं। पकौड़े को धीमी आंच पे पकाना चाहिए जाकि अच्छे से पक जाता है। तो इसी तरह से सारे पकौड़े को हम बना लेंगे। तो देखिए थोड़ी थोड़ी दूर आप चम्मच से भी बना सकते हैं, हाथ से नहीं बना सकते हैं तो। तो चम्मच से रहता है आपको हाथ में लगेगा नहीं और चम्मच से आप डालते जाएँगे। यहाँ पे पकौड़े हमारा बन के तैयार हो चुका है, जो तेल बचा था निकाल लिए हैं। अब बेसन में डालेंगे दही को। अब दही या बेसन को अच्छे से फेंटेंगे पानी डालकर पहले हम। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल के इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे जाकि एक भी गुटकिया इसमें मत रह जाए। गुटकी रहता है तो कढ़ी हमारा जैसे है जम जाता है या गुटकी टाइप में कढ़ी हमारा हो जाता है। तो बेसन और दही को पहले अच्छे से मसल लीजिए आप। तो हमारे घर पे सभी लोग को कढ़ी चावल बहुत काफ़ी पसंद है अच्छा लगता है खाने में। तो कढ़ी के साथ में जैसे देखते हैं सभी लोग चावल ज़्यादा करके खाते हैं। अब यहाँ पे देख रहे हैं अच्छे से हमने फेंट लिए हैं। इसमें तड़के में क्या क्या डालेंगे आप लोग को दिखा दे रहे हैं। आपके पास सूखा मिर्ची नहीं हो तो आप क्या कर सकते हैं, लाल मिर्ची जैसे देखते हैं सूख जाता है हल्का सा, उसको भी डाल सकते हैं आप। आया आप लहसुन नहीं खाते हो तो लहसुन को निकाल दीजिए, मत डालिए। मेथी दाना में कढ़ी को बनाना चाहिए, बहुत काफ़ी टेस्टी बनता है कढ़ी। अब इसके बाद अदरक डालेंगे। अदरक डालने के बाद लहसुन की कलियाँ इसमें छोटे छोटे टुकड़े में काट लिए हैं।
अब यहीं पे देखिए हमारा चड़क रहा है तो यहीं पे हम डाल देंगे लाल मिर्ची। तो लाल मिर्ची को हम खड़े डाल दिए, कढ़ी में लाल मिर्चा खड़ा रहता तो अच्छा लगता है। तो हींग सबसे ज़रूरी रहता है हींग, कढ़ी में तो हींग ज़रूर डालना चाहिए। आपके पास कढ़ी पत्ता है तो कढ़ी पत्ता भी डाल सकते हैं आप। अब यहाँ पे देखिए हमारा अच्छे से काफ़ी अच्छे से तड़के हमारा जल गया है तो तड़के को ज़्यादा नहीं जलाना चाहिए आपको। अब इसमें हम डाल दिए तो पानी भी इसको खंगार कर डाल देंगे धोकर। अब यहाँ पे क्या करना है हमको, लगातार चलाना है, इसको छोड़ना नहीं नहीं नीचे से जम जाता है ये बेसन। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इसको हम पूरा चला रहे हैं। इसको मीडियम आंच पे आपको पकाना है। जैसे देखते हैं कि तेज़ आंच पे सब लोग पकाते हैं तो जल्दी से गाढ़ा हो जाता है तो कहते हैं कढ़ी बन के तैयार हो गया। बाकी उतना टेस्टी नहीं लगता है खाने में कढ़ी। कढ़ी को जितने देर आप पकाएँगे उतने काफ़ी टेस्टी कढ़ी बन के तैयार होता है। तो कढ़ी को देख सकते हैं आप लोग धीरे धीरे कढ़ी हमारा गाढ़ा होते जा रहा है।
तो अभी नमक हम इसमें नहीं डाले हैं, नमक डालेंगे लास्ट में सबसे। नमक डालेंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार से जब भी डालिए आप तो कम बेसी पहले डालिए तो नमक कम, उसके बाद नमक चख कर फिर डालना चाहिए आपको। नमक ज़्यादा पड़ जाता तो कढ़ी हमारा अच्छा नहीं लगता है। तो पकाते हुए देखिए हमारा कढ़ी कितने पतला था, अब कितना गाढ़े हो गया है। और इसी को तेज आँच लगाएँगे तो कढ़ी हमारा बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो मीडियम आँच पर हम देख रहे हैं इसको पका रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्लोरी को हम दिखा दे रहे हैं आप लोग को। फ्लोरी कितनी काफ़ी नरम बन के तैयार यहाँ पे है। इसमें हम डाल दे रहे हैं। डालेंगे धनिया पत्ती। को अच्छे से मिला लेंगे। ये बहुत काफ़ी टेस्टी कढ़ी हमारा बन के तैयार हो चुका है।
तो यहाँ पे देखिए कढ़ी का यही पहचान होता है कि कढ़ी में हमारे जैसे देखते हैं कि कैसे मालूम चलता है कढ़ी हमारा पक के तैयार है। तो कढ़ी जैसे देखते हैं गाढ़ा टाइप में हो जाता है ये। इसको पहले पतला रखिए, यही हमारा पहचान रहता है कढ़ी का। आप लोग देख सकते हैं कि कढ़ी हमारा पक चुका है काफ़ी अच्छे से। इसको कढ़ी का इस तरह से देखिए आप लोग करेंगे तो बहुत काफ़ी अच्छे से कढ़ी हमारा बन के तैयार हो जाता है ये। यही पहचान होता है कढ़ी का, कढ़ी हमारा जो गाढ़ा हो जाता है तो हम जानिए अच्छे से पक गया है कढ़ी हमारा। इसको पहले आपको पतला रखना चाहिए। जैसे देखते हैं मट्ठा रहता है तो मट्ठा तरह इसको रखना चाहिए पतला, उसके बाद इसको आपको धीरे धीरे आँच पे पका के इसको गाढ़ा करना है। जितने कढ़ी को आप पकाएँगे उतने कढ़ी आपका टेस्टी बन के तैयार होता है। कढ़ी को फटा बिल्कुल नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। बहुत हमारी बहनें के कमेंट आती है, कढ़ी हम जब भी बनाते हैं फट जाता है, फुलौरी हमारा गलता भी नहीं है। तो यही पहचान इसका देखिए। थोड़ी सा जो हमारा बेसन था, बेसन अच्छा नहीं था ये, चावल के आटा इसमें मिक्स था, इसीलिए जैसे देखते हैं फुलौरी हमारा चिपटा टाइप में हो गया है। अब बेसन वही रहता है तो फुलौरी हमारा फूल के ऊपर आ जाता है। तो जो जिससे देखते हैं कि जो फुलौरी का बेसन रहता है उसको फेंटना चाहिए अच्छे से। उसके बाद कटोरी में पानी ले लीजिए, जग में पानी ले लीजिए, उसमें डाल के देखिए, जब वो बेसन ऊपर आ जाता है, ऊपर आ जाता है तो जानिए बेसन हमारा फूल के तैयार है फुलौरी बनाने के लिए। तो पकौड़ी आप उसका बना सकते हैं।